हेलो बच्चों, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आज की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए Disaster Management यानी आपदा प्रबंधन से mcqs क्वेश्चन लेकर आई हूँ। मैंने पहले भी इस पर वीडियोस डाली हुई हैं, अगर आपने नहीं देखी हैं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर मैं आई बटन में दे दूँगी, आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा। इसके अलावा और भी सब्जेक्ट पर मेरे चैनल पर आपको mcqs वीडियो मिल जाएंगी, जैसे कि बिजनेस इकोनॉमिक्स है, कम्युनिकेशन है, ऑर्गेनाइजेशन है, फाइनेंशियल अकाउंटिंग है, कारपोरेट अकाउंटिंग है और भी बहुत से सब्जेक्ट पर मैंने mcqs वीडियो बनाई हुई हैं। और किसी सब्जेक्ट पर अगर आप mcqs वीडियो चाहते हैं तो सब्जेक्ट का नेम मुझे कमेंट करिएगा। चैनल पर नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन करिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा। आइए शुरू करते हैं।
इससे पहले की वीडियो में 40 तक क्वेश्चन हो गए थे, 41 क्वेश्चन लेते हैं। सुनामी किस स्थान पे आती है? Where does tsunami occur? Land, sea, mountains, none. तो आपको बताना है जो सुनामी होती है वो कहाँ पर आती है। तो सुनामी जो आती है वो सी में यानी कि समुद्र में आती है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। आपके एग्जाम में जो क्वेश्चंस आते हैं वो इजी और डिफ़िकल्ट दोनों तरह के आते हैं, तो इस वीडियो में मैंने दोनों ही तरह के क्वेश्चंस को इंक्लूड किया है, इजी भी और डिफ़िकल्ट भी, इसलिए आप लोग पूरी वीडियो देखिएगा और लास्ट तक देखिएगा और अपने फ्रेंड्स को शेयर भी कर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, महासागर के तली पर होने वाले कंपन को किस नाम से जाना जाता है? The vibration at the bottom of the ocean called. तो क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है जो महासागर की तली के ऊपर जो कंपन होता है वो क्या कहलाता है, तो वो हो जाता है सुनामी। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूकंप से पृथ्वी की सतह पर पहुंचने वाली सबसे पहली तरंग को किस नाम से जाना जाता है? Dash is the first wave that reach the surface of the earth known as an earthquake. P wave, S wave, L wave, T wave. तो आपको मैंने बताया था जो भूकंप आता है तो क-, कितने तरीके की वेव्स आती हैं, पी, एस और एल। पी हो जाती है प्राइमरी, एस हो जाती है सेकेंडरी और एल हो जाती है लॉन्गिट्यूडनल वेव। तो यहाँ पर आपसे क्वेश्चन पूछा है जो सबसे पहले पृथ्वी की सतह पर पहुँचती हैं वो कौन सी होती हैं, तो वो हो जाती है प्राइमरी वेव यानी कि पी तरंगे। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूकंप केंद्र की ऊर्ध्वाधर पृथ्वी पर स्थित केंद्र को क्या कहा जाता है? The centre located on the earth vertically from the earthquake centre is called dash. Earthquake centre, epicentre, centre, none of these. तो क्वेश्चन पूछ रहा है जो भूकंप केंद्र के यानी कि जहाँ पर भूकंप का केंद्र है पृथ्वी की सतह के नीचे, जहाँ पर भूकंप का केंद्र उससे ठीक ऊपर अगर एक सीधी रेखा खींची जाती है तो जो पृथ्वी की सतह के ऊपर का केंद्र हो जाता है वो क्या कहलाता है? भूकंप केंद्र कहलाता है, अधिकेंद्र या फिर केंद्र, या इनमें से कोई नहीं, तो वो कहलाता है अधिकेंद्र यानी कि एपिसेंटर। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूपटल के नीचे का वह स्थल जहां भूकंप का जन्म होता है क्या कहा जाता है? The place under the crust where earthquakes take place is called earthquake centre, epicentre, centre, none of these. उससे पहले के क्वेश्चन में आपको बताया था कि जो पृथ्वी की सतह पर केंद्र होता है वो क्या कहलाता है, वो था अधिकेंद्र यानी कि एपिसेंटर। अब क्वेश्चन पूछ रहा है जो पृथ्वी की सतह के नीचे है वो क-, जहाँ से शुरुआत हो रही है वो क्या कहलाएगा, तो वो हो जाता है भूकंप केंद्र, अर्थक्वेक सेंटर। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सुनामी का मुख्य कारण क्या होता है? Which of the following is the main cause of tsunami? Sea earthquake, high and low tides, rising of sea water, movement of ships. तो पूछ रहा है जो सुनामी आती है वो किस कारण से आती है? तो कई कारण होते हैं, भूकंप भी कारण होता है, कभी कभी ज्वालामुखी विस्फोट भी कारण इसका होता है। भूकंप में ये रहता है कि भूकंप से सुनामी तभी आती है जब भूकंप का जो केंद्र होगा वो समुद्र के अंदर होगा या समुद्र के बिल्कुल निकट होता है, तो वहाँ पर भूकंप के कारण सुनामी आती है। तो इसमें से जो कारण आपके क्वेश्चन में दे रखे हैं तो समुद्र भूकंप हो जाएगा सुनामी आने का मुख्य कारण। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे विनाशकारी तरंग कौन सी है? Which is the most dangerous wave? P, S, L, none of these. तो क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है कि सबसे विनाशकारी तरंग कौन सी होती है। तो मैंने आपको बताया था अभी कि जो भूकंप आता है, अर्थक्वेक आता है, तो तीन तरह की तरंगें होती हैं, पी हो जाएगी, एस और एल हो जाती है। तो इसमें जो सबसे ज़्यादा विनाशकारी होती है वो एल तरंगें कहलाती हैं। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का पदेन अध्यक्ष कौन है? Who is the ex officio chairman of the National Disaster Management Authority? The Prime Minister, the Home Minister, the Defence Minister, the Health and Family Welfare Minister. तो आपसे पूछ रहा है जो राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण होता है उसका पदेन अध्यक्ष कौन होता है? तो वो हो जाता है प्रधानमंत्री यानी कि प्राइम मिनिस्टर। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत गठित राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया निधि का संचालन करता है? Who controls the National Disaster Response Force formed under the Disaster Management Act 2005? Prime Minister, Central Home Minister, Parliamentary Works Minister, Central Forest and Environment Minister. तो जो राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन अधिनियम है 2005, उसके अंतर्गत एक राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया निधि संचालित की जाती है। इसका अर्थ ये है कि जब भी कोई आपदा आती है तो उसके बाद जो पुनर्वास की व्यवस्था की जाती है तो वहाँ पर उसके लिए क्या होता है, कोष की आवश्यकता होती है। तो उसका प्रबंध करने के लिए जो समिति गठित की गई वो हो जाती है राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया निधि। तो उसी का संचालन किसके अंतर्गत किया जाता है? प्रधानमंत्री के, केंद्रीय गृह मंत्री के, संसदीय कार्य मंत्री के या फिर केंद्रीय वन एवं पर्यावरण मंत्री के। तो आपने देखा जो राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन अधिनियम है उसको किसके अंतर्गत था, उसका जो पदेन अधिकारी होता है वो हो जाता है प्रधानमंत्री, लेकिन जो राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया निधि का होता है वो हो जाता है केंद्रीय गृह मंत्री। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, according to the Disaster Management Act 2005, State Disaster Management Authority shall consist of maximum of how many members? आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के अनुसार राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण में अधिकतम सदस्य कितने हो सकते हैं? 5, 7, 9 या 10। ध्यान रखिएगा यहाँ राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की बात हो रही है कि उसमें कितने सदस्य होंगे, तो उनकी संख्या हो जाती है 9। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान या एन आई डी एम को पहले निम्न में से नाम दिया गया था। National Institute of Disaster Management or N I D M was previously named as. आपको बताना है कि जो अब आपका National Institute of Disaster Management के नाम से जाना जाता है वो पहले किस नाम से जाना जाता था? National Centre of Disaster Management, National Council of Disaster Management, National Committee for Disaster Management, National Task Force on Disaster Management. तो आपको बताना है कि किस नाम से था? राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन केंद्र, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन परिषद, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन समिति या फिर राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन कार्यबल। तो ये जो जाना जाता था पहले वो राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन केंद्र के नाम से जाना जाता था। अब उसका नाम परिवर्तित करके क्या कर दिया गया है? राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन आपदा के बाद का उपाय है? Which of the following is post disaster measures? Reconstruction, planning and policies, early warning, zoning. तो आपसे पूछ रहा है कि आपदा आने के बाद का उपाय क्या होता है। तो आपको पता होगा आपदाएं दो तरह की होती हैं, प्राकृतिक हो जाती हैं और मानव जनित हो जाती हैं। तो जो मानव जनित होती है उसमें तो थोड़ी क्या होती है, ह्यूमन मिस्टेक्स होती हैं, लेकिन जो प्राकृतिक होती हैं उनका पता हमको पहले से एग्जैक्टली तो नहीं चलता, लेकिन अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि कब मुझे इस तरह की आपदा आ सकती है। तो उसके आपदा आने के बाद जो भी क्षति पहुंची होती है तो कैसे उससे निपटा जाए या क्या किया जाए, तो उसके लिए क्या किया जाता है, रिकंस्ट्रक्शन होता है, यानी कि पुनर्निर्माण होता है। बाकी जो योजना और नीतियाँ हैं या पूर्व चेतावनी जैसे कि सुनामी आने की अगर संभावना होती है तो जो भी समुद्र के आसपास के इलाके हैं जहाँ पर लोग रह रहे होते हैं उनको पहले से ही क्या कर दिया जाता है, सचेत कर दिया जाता है कि उस जगह से हट जाएँ। तो ये सब चीज़ें जो होती हैं वो पहले होती हैं, लेकिन जो आपका रिकंस्ट्रक्शन यानी कि पुनर्निर्माण है वो क्या किया जाता है, आपदा के बाद का उपाय है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश के पहले आपदा प्रबंधन प्रशिक्षण संस्थान की स्थापना कहाँ की गई है? Where has been the country's first disaster management training institute established? Latur, Chennai, Hyderabad, Tamil Nadu. तो क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है कि जो आपदा प्रबंधन का प्रशिक्षण संस्थान है वो पहला प्रशिक्षण संस्थान भारत में कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो स्थापित किया गया है लातूर में, जो कि महाराष्ट्र में है, जिसमें कि बताया जाता है कि कोई आपदा अगर आ रही है तो कैसे उससे निपटा जाए, क्या-क्या चीज़ें होंगी जो कि हमें करनी चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, इनसे संबंधित उसकी ट्रेनिंग दी जाती है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपदाओं के लिए योजना बनाने का प्राथमिक लक्ष्य किसे कम करना है? The primary goal of planning for disaster is to reduce death, damage, risk, vulnerability. तो आपका क्वेश्चन पूछ रहा है कि जो आपदाओं के लिए योजना बनाई जाती है तो उसका प्राथमिक प्राइमरी उसका गोल क्या होता है, क्या कम करना होता है, मृत्यु को, क्षति को, संकट को, भेद्यता को। तो यहाँ पर मृत्यु को भी कम करना होगा, संकट को भी और भेद्यता को भी, लेकिन जो क्षति होगी तो उसमें ये सारी चीज़ें ही आ जाएंगी। तो इस योजनाओं को बनाने का जो लक्ष्य है कि किस चीज़ को कम करना है, तो क्षति यानी कि डैमेज को कम करना होगा। इसके अंतर्गत क्या हो जाएगा कि आपकी जान की और माल की दोनों तरह की क्षति आ जाएगी, कि यानी कि कम से कम लोग प्रभावित हों, कम से कम जो है वस्तु, मकान है, सामान है, इन सब चीज़ों की क्षति कम से कम हो। तो क्षति के अंतर्गत क्या हो जाएगी, सारी ही चीज़ें आ जाती हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमस्खलन निम्नलिखित में से किस आपदा का एक प्रकार है? तो आपको बताना है जो हिमस्खलन होता है तो वो किस प्रकार की आपदा होती है, वायुमंडलीय हो जाती है, स्थलीय होती है, जलीय होती है, फिर जैविक होती है। तो मतलब पूछने का ये है कि जो हिमस्खलन होता है, हिमस्खलन होगा क्या? जो आपने देखा होगा जो पहाड़ों पर बर्फ़ पूरी बहुत जम जाती है तो पूरी ऊपर से जब बर्फ़ की परत सी नीचे आती है तो वो हो जाता है हिमस्खलन। तो यहाँ पर किस प्रकार की आपदा होगी, वो हो जाएगी स्थलीय। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य आपदा प्रबंधन विभाग निम्नलिखित में से किस विभाग के अधीन कार्य करता है? The state disaster management department works under which of the following departments? Revenue department, pension department, defence department, cooperative department. तो आप लोग मुझे इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करिएगा कि इसका करेक्ट आंसर कौन सा है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगी कि इसका करेक्ट आंसर कौन सा है। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और क्वेश्चंस के साथ। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब करिएगा, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन करिएगा जिससे जो भी वीडियो मैं डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। Thank you.